फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप लोग का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा। अगर दोस्तों आप लोग एक सीएससी वैली हो, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, तो दोस्तों आप लोग के लिए एक बड़ी अपडेट है कि दोस्तों गवर्नमेंट ने यहाँ kishan panjikaran kendra ओपन करने का आदेश दिया गया है। जितने भी सीएससी वैली है अब kishan panjikaran kendra ओपन कर सकते हैं। सबसे पहला नंबर दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग को बोलूँगा कि kishan panjikaran kendra क्या होता है, इसकी पूरी जानकारी मैं दूंगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग को पूरा डिटेल्स में बताऊंगा कि आप लोग ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों मैं आप लोग को बताऊंगा कि kishan panjikaran kendra का आईडी आप लोग को किस प्रकार से अप्रूवल होगा। तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों kishan panjikaran kendra यही होता है कि जो भी रबी फसलें हैं, यानी कि 2022-23 के अंतर्गत ये पंजीकरण कराया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से। एंड दोस्तों यहाँ पे kishan panjikaran kendra ओपन किया जाएगा, यानी कि कियोस्क आईडी मिलेगा सभी सीएससी वैली को। एंड दोस्तों 2022 एंड 23 के अंतर्गत ये मिलेगा। तो दोस्तों इसमें गवर्नमेंट का ये आदेश दिया गया है कि जितने भी लोग हैं, जिन लोगों का रबी फसल है, वो लोग को बेचने के लिए अब गवर्नमेंट को बेच सकते हैं, जिसके अंतर्गत वो कॉमन सर्विस सेंटर या किसी भी शॉप में जाके वो अपना पंजीकरण करवा सकते हैं। एंड दोस्तों जो भी उन लोगों का उचित दाम होगा रबी फसल का, यानी कि गेहूं जो भी रबी फसल में उगते हैं या बीज होते हैं, उन लोगों को बेच सकते हैं का या जिस भी खाद्य पदार्थ का उसका उचित दाम लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। जिसके अंतर्गत दोस्तों लोगों को kishan panjikaran kendra में आना होगा एंड वहां पे अपना पंजीकरण करवाना होगा फसल का और अपना पंजीकरण करवाना होगा, तभी जाके दोस्तों गवर्नमेंट को ये पता चलेगा कि कौन-कौन से व्यक्ति अपने रबी फसल को बेचने के लिए इच्छुक है। तो दोस्तों सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैंने बता दिया कि kishan panjikaran kendra क्या है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं इसका जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है वो पूरा ऑनलाइन है, आप लोग ऑनलाइन ही इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। जिसके लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आवश्यक सूचना लिखा गया है। सबसे पहले सर्वप्रथम केंद्र बनाएं एंड दूसरा नंबर ऑप्शन दिया गया है केंद्र के ऑपरेटर और मैनेजर की जानकारी भरें। यानी कि दोस्तों अगर आप लोग एक सीएससी वैली हो तो आप जितने भी सीएससी वैली हैं जिनके भी नाम से आप लोग का सीएससी आईडी चलता है उन लोगों को मैनेजर बनाया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोग के सीएससी वैली में लोग ऑपरेटर का भी यहाँ पे ऐड करवाना पड़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों तीसरा जो ऑप्शन दिया गया है केंद्र का पंजीकरण के पश्चात केंद्र का सत्यापन जिला खाद्य उपार्जित अधिकारी द्वारा किया जाएगा। यानी कि दोस्तों जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होते हैं उनके द्वारा आप लोग का वेरिफिकेशन किया जाएगा, तभी उसके बाद ही आप लोग का लॉगिन आईडी और पासवर्ड भेज दिया जाएगा, जो भी आप लोग ने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिया होगा। साथ ही साथ दोस्तों कोई भी समस्या आती है तो यहाँ पे ईमेल आईडी भी दिया गया है, इस ईमेल आईडी के थ्रू भी आप लोग उनसे कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैं और एक खास बात बता दूं, ये जो भी kishan panjikaran kendra ओपन किया जा रहा है तो अलग स्टेट के सीएससी वैली हो तो दोस्तों आप लोगों को कुछ दिनों का वेट करना होगा। अगर आप लोग के भी स्टेट में कुछ इस टाइप से kishan panjikaran kendra ओपन किया जाएगा तो अपने चैनल के माध्यम से आप लोग को भी अपडेट कर दूंगा। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में जितने भी मध्य प्रदेश के सीएससी वैली हैं सभी लोग अपना kishan panjikaran kendra ओपन करने के लिए अपना आईडी लेने के लिए यानी कि कियोस्क सेंटर ओपन करने के लिए आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल देंगे, आप लोग डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाओगे। यहाँ पे दोस्तों एक लिंक को ऐड किया गया है, पंजीकरण केंद्र कियोस्क के लिए पंजीकरण, तो ये 2022 का लिंक है, आप लोग को इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे मैंने सारी सूचनाओं के बारे में पहले ही आप लोग को बता दिया है। यहाँ पे दूसरे दो ऑप्शन दिए गए हैं, कियोस्क पंजीकरण निर्धारण और दूसरा ऑप्शन दिया गया है कियोस्क पंजीकरण केंद्र लॉगिन। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग को पंजीकरण करना होगा, जिसके लिए पंजीकरण के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। सबसे पहले अगर आप लोग मध्य प्रदेश के निवासी हो तो आप लोग को अपने जिले का चयन करना है, अपना जो भी तहसील है उसका चयन करना है, अपने विलेज का चयन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे संस्था प्रकार चुने, यहाँ पे आप लोग को क्लिक करना है। अगर आप लोग लोक सेवा केंद्र या कॉमन सर्विस सेंटर हैं तो आप लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड कर सकते हो, ठीक है। यानी कि जितने भी सीसी वैली हैं सभी सीसी वैली रजिस्टर्ड कर सकते हैं। अपना सीएससी आईडी डालिएगा, संचालक यानी कि जिनका भी सीएससी आईडी है उनका पूरा नाम, उनका आधार नंबर, और एक बार कंफर्म करने के लिए आधार नंबर डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा, ईमेल आईडी और जो भी आप लोग का पता होगा उसको पूरा फिल करना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो भी आप लोग का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा आधार कार्ड के साथ उस पर ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे दर्ज करना है। एंड यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है सुरक्षित करें, आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है। तो आप लोग का जो भी डेटा है कॉमन सर्विस सेंटर का वो गवर्नमेंट के पास चला जाता है। जैसे आप लोग नीचे आओगे, नीचे आते ही यहाँ पे बहुत सारे टर्म एंड कंडीशन लिखे गए हैं, आप लोग को बहुत ही सावधानी के साथ आप लोग को इसको रीड कर लेना है। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया सत्यापन, आप लोग को इस पर टिक करना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोग एक सीएससी वैली हो, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो और आप लोग के कॉमन सर्विस सेंटर संचालक में ऑपरेटर है तो ऑपरेटर को भी यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, जिसके लिए आप लोग को ऑपरेटर का नाम, उनका email ID, mobile number, Aadhaar card, साथ ही साथ और एक बार कंफर्म करने के लिए आधार कार्ड डालिएगा, साथ ही साथ ऑपरेटर का पता यहाँ पे सेंड ओटीपी कीजिएगा, उन लोगों का जो भी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे दर्ज कीजिएगा। इसके बाद दिया गया है ऑप्शन सुरक्षित करें, आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है। ऑपरेटर की जो डेटा है वो भी आप लोग को गवर्नमेंट के पास सेंड कर दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन भी दिया गया है, यहाँ पे आप लोग को जो भी आधार कार्ड है उस आधार कार्ड को यहाँ पे आप लोग को अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं ऑप्शन दिया गया अपलोड का, अपलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। आप लोग का जो भी डेटा है आप लोग का और आपके ऑपरेटर का वो सारा दोस्तों आप लोग के गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश के पास चला जाता है। एंड दोस्तों आप लोगों ने जो भी किसान पंजीकरण केंद्र के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है तो दोस्तों उसका वेरिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के द्वारा किया जाएगा। एंड दोस्तों सारा वेरिफिकेशन हो जाने के बाद जो भी आप लोगों ने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिया होगा आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन करते वक्त या आप लोग की सीएससी आईडी में जो मोबाइल नंबर और सी ईमेल आईडी लिंक है उस पर दोस्तों आप लोग का जो भी कियोस्क आईडी होता है वो आप लोग को सेंड कर दिया जाता है। सेंड कर देने के बाद दोस्तों आप लोग को एक बार बैक आना होगा। यहाँ बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है पंजीकरण केंद्र लॉगिन, आप लोग इस पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते ही यहाँ पे आप लोग को अपने जिले का चयन करना है, जो भी आप लोग को कियोस्क आईडी दिया गया है उसको यहाँ पे फिल करना है, ऑपरेटर का भी यहाँ पे फिल करना है। आप लोग का सारा डेटा यहाँ पे आ जाएगा।
आप लोग को यहाँ पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो भी मोबाइल नंबर आप लोगों ने पंजीकरण करते वक्त डाला था ओटीपी को फिल कीजिएगा। पासवर्ड भी आप लोग को यहाँ पे डालना होगा, कैप्चर को फिल करके लॉगिन करना होगा। एंड दोस्तों जितने भी किसान अपने फसल को बेचना चाहते हैं या दोस्तों जो भी लोगों के पास चीज़ें हैं उन लोगों को बेचना चाहते हैं गवर्नमेंट को, तो वो लोग दोस्तों बेच सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं, इसमें जो कमीशन की बात की गई है, एक पंजीकरण का आप लोग यहाँ पे पचास रुपये चार्ज कर सकते हो। किसान पंजीकरण केंद्र ओपन किया जा रहा है, ये बिल्कुल मुफ्त है, आप लोग को एक भी रुपये किसी को भी देने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों मिलते हैं और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।